हेलो दोस्तों आज की क्लास में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम पढ़ेंगे चाप्टर टू स्ट्रिंग तो यह क्या है इसके बारे में डिटेल में समझेंगे इन्पुट फॉर्म कंसूल इस चाप्टर में और एक सेंपल प्रोग्राम हमें दिया गया है कि आपको एक सेंपल प्रोग्राम बराना है तो इसमें हम दोनों टॉपिक को समझेगे और इन्पुट फंक्शन क्या है इसकी पूरी जनकरे आपको इस वीडियो में देंगे वीड से पहले हम आपको यहां पर बताएंगे कि स्लेबस क्या है इसके अंदर का तो स्लेबस आप देखेंगे यहां पर accepting input from console जैसा कि आप यहां पर देख रहे हैं हमें accepting करनी है और print करना है statement जिसमें हमें simple python program जो python print करना है तो चली इस program को हम सुरू करते हैं आप बनाते हैं आपको यहां पर program को दिखाते हैं कैसे जो ठीक है तो आपको बता दो कि अगर आप इसको समझना चाहते हो ठीक से तो यहां पर आपको में यह नोट से इसमें हम आपको समझाते है पूरा ठीक से तो देखिए कि python input क्या है python input का मतलब होता है input एक function है और इस function के द्वारा हम लोग keyword से information कोई भी input कराना चाहते है तो input करा सकते है इसके लिए आपको कुछ नी करना सीधा input लिख देना है बस यह एक है यहां पर हमने एक simple program भी बना रखा है input करने के लिए x is equal to input interior name यहां पर हम प्रिंट कर देंगे बस simple सा program बन जाएगा चले इसको हम practical करके आपको दिखाते हैं यहां पर तो आपको बहुत ही आसानी से समाझ में आ जाएगा यह बहुत ही easy है तो जैसा कि यहां पर आप देख पा रहे हैं अब ही मैं यहां पर python को का console open करूँगा तो देखें कि अब यहां पर हम python का console open कर चुके हैं यहां पर मुझे यह वाला हिस्सा इतना हटा दिया हमने और हम यहां पर लिखेंगे python input function function python में input कैसे करना है तो simply यहां पर अगर मैं लिख देता हूँ x और equal लिख देता हूँ input और मैं इसी x को print कर देता हूँ यहां पर और अब इसी को मैं run करता हूँ तो देखें यहां पर यह program in चालो run हो गया है यहां पर लिख दिया और मैं इसको enter करता हूँ यह हमारा print हो गया अब यहां पर हम चाहते हैं कि इसको proper में input कर आए तो हम यहां पर चाहें तो इसको एक तरीका और दे सकते हैं print enter python अब यहां पर मैंने यह लिखा और equal लगा दिया मैंने यहां पर run कर दिया अब यहां पर आ रहा है इंटर python मैंने लिख दिया पर python और enter करेंगे तो हमें result में भी python मिल जाएगा तो कि यहां पर python किस तरह से आ रहा है यह समझ में आपको आ गया है आसाने से अगर हम चाहते हैं कि यहीं पर input करना पड़े तो हमें यहां पर यह वाले message यहीं लिखना पड़ेगा इंटरियोर नेम यह हमने लिख दिया है अब इसको run करते हैं देखें यह basic सामने हमने इंटरियोर नेम हमने लिख दिया और अब एंटर करेंगे यह RITI आ गया और हम चाहें तो यहां पर भी कुछ बदलाव कर सकते हैं जैसा कि मैं यहां पर लिख दे रहा हम योर रिजल्ट और अब इसे run करता हम इंटरियोर नेम डाट कॉम योर रिजल्ट आ गया तो इस तरीके से हम यहां पर पर प्रोग्राम को लिखेंगे और run करेंगे तो आपको यह चीज पूरा ठीक से समझ में आ गया होगा कि input किस प्रकार से करना है और एक simple प्रोग्राम कैसे बनाना है इस वीडियो में मैंने आपको पूरी तरीके से समझाने का प्रियास किया कि आपको किस तरीके से चीजे करनी थी तो आपको ठीक से समझ में आया होगा अगर आपको वीडियो में मज़ा है तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके और अपने दोस्त को भी सेर कर दीजे में अश्ट वीडियो में मिलेंगे हाँ आप वीडियो को लाइक करने के साथ आपने चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेजेगा तो फिर मिनास्ट वीडियों मिलते तप्टा के लेवा बहुता नवा तो स्टू